वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे घड़ी। घड़ी में पढ़ेंगे, पहला पढ़ेंगे Mirrorimage के बारे में, जिसको दर्पण प्रतिबिंब बोला जाता है। दूसरा पढ़ेंगे Water image, जिसको जल प्रतिबिंब बोला जाता है। Water image को हॉरिजॉन्टल इमेज भी बोला जाता है, जिसका हिंदी नाम है क्षैतिज प्रतिबिंब। तो प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, Water image को ही हॉरिजॉन्टल इमेज बोला जाता है। पहला समझते हैं Mirrorimage, यानी दर्पण प्रतिबिंब के बारे में समझते हैं। मान लीजिए कोई घड़ी में वास्तविक समय दिया हो, वास्तविक समय दिया हो और दर्पण प्रतिबिंब का समय पूछे तो दिए गए वास्तविक समय से हम ग्यारह बजकर साठ मिनट माइनस कर देंगे। ग्यारह बजकर साठ मिनट माइनस कर देंगे तो मेरा दर्पण प्रतिबिंब का समय निकल कर चला आएगा। मान लीजिए घड़ी में तीन बजकर तीस मिनट हो रहा है, तीन बजकर तीस मिनट हो रहा है और पूछ दे कि ये दर्पण प्रतिबिंब में समय क्या होगा, यानी दर्पण में समय क्या दिखेगा, तो हम क्या करेंगे, तीन बजकर तीस मिनट हम ग्यारह बजकर साठ मिनट में माइनस कर देंगे। तो तीन बजकर तीस मिनट हम माइनस कर देंगे ग्यारह साठ में, तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो, यहाँ पे हो जाएगा तीन और यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह में से तीन जाए आठ, यानी आठ बजकर तीस मिनट होगा। देखिए वास्तविक समय क्या हो रहा है, तीन बजकर तीस मिनट। प्रश्न पूछ दे कि किसी घड़ी में वास्तविक समय तीन बजकर तीस मिनट हो रहा है तो दर्पण प्रतिबिंब का समय क्या होगा, तो हम ग्यारह साठ में तीन तीस को माइनस कर देंगे तो मेरा दर्पण प्रतिबिंब का समय निकल कर चला आएगा। यही मेरा आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न सिर्फ समझाने के लिए बताया हूँ, आगे सवाल में हम लोग करेंगे। आइए दूसरा समझते हैं Water image के बारे में। समझते हैं Water image के बारे में, जिसको हिंदी में जल प्रतिबिंब बोला जाता है। Water image को हॉरिजॉन्टल इमेज के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, Water image न देकर हॉरिजॉन्टल इमेज भी पूछ दे, जिसका हिंदी नाम है क्षैतिज प्रतिबिंब, जिसका हिंदी नाम है क्षैतिज प्रतिबिंब। समझिए घड़ी में Water image या हॉरिजॉन्टल इमेज के लिए फार्मूला क्या होता है, तो दिए गए वास्तविक समय में, दिए गए वास्तविक समय में हम अठारह बजकर तीस मिनट, अठारह बजकर तीस मिनट या सत्रह बजकर नब्बे मिनट माइनस कर देंगे। अब हमें देखना है कि सत्रह बजकर नब्बे मिनट कहाँ यूज करना है और अठारह बजकर तीस मिनट कहाँ यूज करना है। तो समझते हैं अठारह तीस कहाँ पे माइनस करेंगे। जब वास्तविक समय तीस मिनट से ऊपर हो, तीस मिनट से ऊपर हो तो हमें अठारह तीस को माइनस कर देना है। जब वास्तविक समय तीस मिनट से ऊपर हो तो हमें अठारह तीस माइनस कर देना है। दोनों से आंसर वही आएगा, सत्रह नब्बे पे भी आंसर आएगा, लेकिन घटाने में आपको आसानी हो जाएगी।
नेक्स्ट समझते हैं सत्रह नब्बे कहाँ पे माइनस करेंगे। जब वास्तविक समय तीस मिनट से ऊपर हो, तीस मिनट से प्लस हो, तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करना है। जैसे मान लीजिए कोई वास्तविक समय दिया हो आठ बजकर पैंतालीस मिनट और पूछ दे कि Water image क्या होगा, तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करना है, सत्रह नब्बे माइनस करना है। दोनों से आंसर वही आएगा, लेकिन घटाने में आपको आसानी हो जाएगी। तो सत्रह नब्बे हम माइनस कर देंगे आठ पैंतालीस में, यहाँ पे हो जाएगा पाँच हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा आठ, आठ में से चार जो चार हो जाएगा और यहाँ पे सत्रह में से आठ जो नौ, यानी नौ बजकर पैंतालीस मिनट हो जाएगा। ये सिर्फ समझाने के लिए रखा हूँ। आइए सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं Mirrorimage से, जिसको दर्पण प्रतिबिंब बोला जाता है। पहला प्रश्न देखेंगे Mirrorimage से, जिसको दर्पण प्रतिबिंब बोला जाता है। एग्जाम्पल नंबर वन देखेंगे, जब घड़ी में नौ बीस बजा हो, जब घड़ी में नौ बजकर बीस मिनट बजा हो तो Mirrorimage समय क्या होगा, यानी दर्पण प्रतिबिंब का सवाल पूछा है। तो दर्पण के लिए फार्मूला बताए हैं कि दिए गए वास्तविक समय से हम ग्यारह बजकर साठ मिनट माइनस कर देंगे, ग्यारह बजकर साठ मिनट माइनस कर देंगे। तो वास्तविक समय क्या हो रहा है, नौ बजकर बीस मिनट, तो हमें ग्यारह साठ से माइनस करना है। वास्तविक समय है नौ बजकर बीस मिनट, माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे चार हो जाएगा और ग्यारह में से नौ जा दो। दर्पण प्रतिबिंब समय क्या हो जाएगा, दो बजकर चालीस मिनट। देखिए वास्तविक समय क्या हो रहा है, नौ बजकर बीस मिनट, और उसे दर्पण में देखने पर समय क्या होगा, तो दो बजकर चालीस मिनट। यही मेरा आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी सॉल्व किया गया है। एक और प्रश्न देख ले रहे हैं Mirrorimage से। एक और प्रश्न है Mirrorimage से। यहाँ देखिए वास्तविक समय क्या हो रहा है, दस बज रहा है। वास्तविक समय क्या हो रहा है, दस बज रहा है, तो हम लोग यहाँ पे दस लिख लेंगे। वास्तविक समय दस बज रहा है तो हम लोग यहाँ पे दस लिख लेंगे। प्रश्न पूछ दें कि Mirrorimage में समय क्या दिखेगा, यानी दर्पण में समय क्या दिखेगा, तो दर्पण के लिए फार्मूला बताए हैं कि दिए गए वास्तविक समय से हमें ग्यारह साठ माइनस कर देना है। तो हम लोग यहाँ पे ग्यारह साठ माइनस कर देंगे, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, यहाँ पे हो जाएगा छः और ग्यारह में से दस जाओ एक, यानी एक बजकर साठ मिनट। एक बजकर साठ मिनट का मतलब होता है दो बजे। एक बजकर साठ मिनट का मतलब होता है दो बजे। साठ मिनट का मतलब होता है एक घंटा, तो एक घंटा एक में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो यानी दर्पण प्रतिबिंब में समय क्या दिखेगा, दो बजे। आप यहाँ पे इमेज में भी देख सकते हैं दो बज रहा है। देखिए ये रियल इमेज है, ये जो दस बज रहा है ये रियल इमेज है, और Mirrorimage में समय क्या हो रहा है, दो बज रहा है। एक और प्रश्न समझते हैं Mirrorimage से ही।
ये भी Mirrorimage का ही सवाल है। यहाँ समझिए रियल इमेज में टाइम क्या दिया है, दो बजकर अड़तालीस मिनट। आप फिगर में देख सकते हैं रियल टाइम क्या हो रहा है, दो बजकर अड़तालीस मिनट। प्रश्न पूछ दें कि दर्पण में देखने पर समय क्या दिखेगा, यानी मिरर में देखने पर समय क्या दिखेगा, तो बताए हैं अभी मिरर के लिए फार्मूला कि दिए गए वास्तविक समय से हमें ग्यारह साठ माइनस कर देना है। तो इसमें वास्तविक समय क्या है, दो बजकर अड़तालीस मिनट। तो हम लोग वास्तविक समय लिख लेंगे दो बजकर अड़तालीस मिनट। पूछा क्या है, Mirrorimage. तो Mirrorimage के लिए क्या बताएं फार्मूला, ग्यारह साठ माइनस कर देंगे। दिए गए वास्तविक समय में हमें ग्यारह साठ माइनस कर देना है। अब इसको माइनस कीजिए, यहाँ पे दस में से आठ जो दो हो जाएगा, यहाँ पे पाँच में से चार जो एक हो जाएगा और ग्यारह में से दो जाओ नौ हो जाएगा, यानी नौ बजकर बारह मिनट आंसर हो जाएगा मेरा। किसी घड़ी में वास्तविक समय दो बजकर अड़तालीस मिनट हो रहा है तो उसको दर्पण में जब आप देखेंगे तो नौ बजकर बारह मिनट समय दिखेगा। यहाँ फिगर में देख सकते हैं Mirrorimage में रियल टाइम क्या हो रहा था, दो बजकर अड़तालीस मिनट, और Mirrorimage में समय क्या हो रहा है, नौ बजकर बारह मिनट। आप फिगर में भी देख सकते हैं और मेरा आंसर भी आया है नौ बजकर बारह मिनट। नेक्स्ट प्रश्न है Water image. Water image जिसको हॉरिजॉन्टल इमेज भी बोला जाता है। देखिए Water image को हॉरिजॉन्टल इमेज भी बोला जाता है, जिसको हिंदी में जल प्रतिबिंब या क्षैतिज प्रतिबिंब बोला जाता है। तो प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, Water image को ही हॉरिजॉन्टल इमेज बोला जाता है, जिसको हिंदी में जल प्रतिबिंब या क्षैतिज प्रतिबिंब बोला जाता है। आइए प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए प्रश्न है, एक मिनट जूम कर दे रहा हूँ प्रश्न को। इसमें देखिए सोलहवां प्रश्न दिया है, यदि वास्तविक समय चार बजकर चालीस मिनट हो रहे हों तो इस स्थिति में प्रतिबिंब समय क्या होगा। यानी Water image की बात किया है जिसको हॉरिजॉन्टल इमेज बोला जाता है। तो आइए प्रश्न को सॉल्व करते हैं। वास्तविक समय क्या आ रहा है, चार बजकर चालीस मिनट। तो हम लोग वास्तविक समय लिख लेंगे चार बजकर चालीस मिनट। अभी बताए हैं Water image के लिए फार्मूला बताए हैं कि दिए गए वास्तविक समय में हमें अठारह तीस या सत्रह नब्बे माइनस कर देना है, या सत्रह नब्बे माइनस कर देना है। सत्रह नब्बे को माइनस करना है, ये भी बताए हैं कि दिए गए वास्तविक समय में जब तीस मिनट से ऊपर समय दिया हो तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करना है। तो समय क्या आ रहा है, चार बजकर चालीस मिनट, यानी तीस मिनट से ऊपर है तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करना है। तो सत्रह नब्बे को हम माइनस करते हैं।
यहाँ पे हो जाएगा जीरो, यहाँ पे नौ में से चार जाओ पाँच हो जाएगा, और यहाँ सत्रह में से चार जाओ तेरह, यानी तेरह बजकर पचास मिनट। तेरह बजकर पचास मिनट का मतलब होता है एक बजकर पचास मिनट। तेरह बजने का मतलब क्या होता है, एक बजना, तो तेरह बजकर पचास मिनट का मतलब क्या हो गया, एक बजकर पचास मिनट। यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी भी दिया है एक बजकर पचास मिनट, यही मेरा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसमें का सत्रहवां प्रश्न देखते हैं। सत्रहवां प्रश्न बोला है, यदि प्रतिबिंब समय छः बजकर दस मिनट हो रहे हो तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा। Water image का ही बात किया है। जब एग्जाम में प्रश्न आएगा तो आपको देगा कि Water image निकालना है कि Mirror image निकालना है। तो देखिए वास्तविक समय क्या हो रहा है, छः बजकर दस मिनट, तो हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे छः बजकर दस मिनट। Water image के लिए फार्मूला क्या बताए हैं कि दिए गए वास्तविक समय में हमें अठारह तीस या सत्रह नब्बे माइनस कर देना है। अठारह तीस कहाँ माइनस करना है, सत्रह नब्बे कहाँ माइनस करना है, हम अभी बताए हैं। तो देखिए समय क्या हो रहा है, वास्तविक समय छः बजकर दस मिनट, तो छः बजकर दस मिनट हो रहा है, तो जो मिनट है ये तीस मिनट से कम है, तो हमें किस में घटाना है, अठारह तीस में घटाना है। तीस से ऊपर आता तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करना होता है। तो इसमें समय क्या रहा है, वास्तविक समय छः बजकर दस मिनट, तो हम लोग माइनस करेंगे अठारह तीस, तो माइनस करते हैं, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, यहाँ तीन में से एक जाओ दो हो जाएगा, और अठारह में से छः जाओ बारह हो जाएगा, अठारह में से छः जाएगा कितना हो जाएगा बारह, तो आंसर क्या हो जाएगा बारह बजकर बीस मिनट। किसी घड़ी में वास्तविक समय छः बजकर दस मिनट हो रहा है, जब उसको आप जल में देखेंगे या घड़ी को क्षैतिज दिशा में रखेंगे तो आपको समय दिखेगा बारह बजकर बीस मिनट। यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है बारह बजकर बीस मिनट। यहाँ समझिएगा आंसर क्या निकल कर आया बारह बजकर बीस मिनट, लेकिन बारह बजकर बीस मिनट ऑप्शन में न देकर ग्यारह बजकर बीस मिनट दे देता है तो क्या आंसर सही होता है, ये भी सही होता है। जब घड़ी में Water image या हॉरिजेंटल इमेज पूछे, अगर ऑप्शन में मान लीजिए कोई वास्तविक समय जो आपका निकल कर आंसर आया है, अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो उसमें आप एक घंटा माइनस कर दीजिए, एक घंटा माइनस कर दीजिए। देखिए ऑप्शन में एक घंटा माइनस करके दिया है या वास्तविक समय जो है वही दिया है, तो इस पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ऑप्शन में बारह बजकर बीस मिनट न देता, ग्यारह बजकर बीस मिनट देता तो भी आंसर सही होता।
देखिए अठारहवां सवाल बोला है, यदि प्रतिबिंब समय दस बजकर बीस मिनट हो रहे हो तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा। तो प्रश्न को सॉल्व करते हैं। वास्तविक समय क्या दिया है, दस बजकर बीस मिनट, तो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे दस बजकर बीस मिनट। Water image के लिए फार्मूला क्या बताए हैं या हॉरिजॉन्टल इमेज के लिए कि दिए गए वास्तविक समय में अठारह तीस या सत्रह नब्बे माइनस कर देंगे, या सत्रह नब्बे माइनस कर देंगे। सत्रह नब्बे कहाँ पे माइनस करते हैं और अठारह तीस अभी बताए हैं कि जब वास्तविक समय में मिनट जब तीस से ऊपर हो तो हमें सत्रह नब्बे माइनस करेंगे, अगर मिनट तीस से कम हो तो अठारह तीस माइनस करेंगे। तो इसमें समय क्या हो रहा है, दस बजकर बीस मिनट, तो हम लोग क्या माइनस करेंगे, अठारह तीस माइनस करेंगे। अठारह तीस को माइनस करते हैं, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, यहाँ पे हो जाएगा तीन में से दो जो एक हो जाएगा, और यहाँ अठारह में से दस जो आठ। आंसर क्या हो जाएगा, आठ बजकर दस मिनट। आंसर क्या हो जाएगा, आठ बजकर दस मिनट। ऑप्शन नंबर ए सही है, आठ बजकर दस मिनट। अगर ऑप्शन में आठ बजकर दस मिनट न देकर सात बजकर दस मिनट देता तो क्या ये आंसर सही होता है, ये भी आंसर सही होता है। क्यों होता अभी बताए हैं कि एक घंटा इसमें माइनस करते हैं। एग्जाम में देखिएगा ऑप्शन में क्या दिया है, एक घंटा माइनस करके दिया है या जो आपका आंसर आया वही दिया है। अगर आंसर आपका जो आ रहा है अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो तुरंत आप उसमें एक घंटा माइनस कर दीजिएगा। जैसे आठ बजकर दस मिनट है तो एक घंटा माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, सात बजकर दस मिनट हो जाएगा। यही मेरा आंसर हो जाएगा। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, आठ बजकर दस मिनट, ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर अगले नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।